दोस्तों ब्लेंडर के पांच टिप्स एंड ट्रिक्स यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ जिससे आपका काम जो एकदम फास्ट हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मेरा नाम है GauravBhatt और आप सभी का स्वागत है ब्लेंडर के इस tips and tricks video series में। तो दोस्तों सबसे पहला जो टिप्स एंड ट्रिक्स यहाँ पर है वो है, जब भी आप ऑब्जेक्ट को मूव करते हो तो जी प्रेस करने के बाद आपको जो है एक्सिस बतानी होती है कौन सी एक्सिस में मूव करना है। एक्स में करना है तो एक्स प्रेस करते हैं, वाई में करना है तो वाई प्रेस करते हैं, जेड में करना है तो जेड एक्स प्रेस करते हैं। बट यहाँ पर जो है आपको जी प्रेस करने के बाद अगर आप अपना जो है मिडल माउस को प्रेस करोगे तो ये जो है ऑटोमेटिकली स्नैप कर देगा। एक्स एक्सिस में मूव करोगे, वाई में तो वाई में मूव कर देगा, और अगर मूव करोगे जेड में तो ऑटोमेटिकली मूव कर देगा वो जेड में, ठीक है। तो पर्टिकुलर जो है वही एक्सिस में वो स्नैप होता रहेगा और मूव होता रहेगा जहाँ पे आप लेके जाना चाहते हो। तो ये जो है यहाँ पर ये इसका मिडल माउस है, ये प्रेस करके आपको माउस को घुमाना है। तो ये था नेविगेशन के लिए। ऑब्जेक्ट को अगर नेविगेट करना है तो आप मिडल माउस को प्रेस करके जी प्रेस करना है सबसे पहले, फिर जो है मिडल माउस प्रेस करना है और जो भी एक्सिस में लेके जाना है उस एक्सिस में माउस को मूव कीजिए, तो ऑटोमेटिक वही एक्सिस में आगे ऑब्जेक्ट बढ़ता जाएगा। अभी बात करते हैं सेकंड टिप्स एंड ट्रिक्स की। तो यहाँ पे जब भी हम सिलेक्शन करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हम जो एक स्पीयर ले लेते हैं जिससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अभी मैं टैब प्रेस कर रहा हूँ और नॉर्मली हम जब क्लिक करते हैं और सिलेक्शन होता है शिफ्ट के साथ हम क्लिक करते जाते हैं, बट अगर आपको जो है शॉर्ट पाथ में सिलेक्शन करना है तो कंट्रोल को प्रेस रखिए और नेक्स्ट जहाँ तक आपको सिलेक्शन करना है लास्ट में उस एज के ऊपर क्लिक कर दिए तो इन बिटवीन जितनी भी एजिस है वो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगी। जैसे कि कुछ इस तरह से आप जो है अपना सिलेक्शन इजीली कर सकते हो। तो देखिए ये जो है हमने कंट्रोल प्रेस करके एकदम क्विक सिलेक्शन कर लिया इसकी मदद से। इसके अलावा जब आप शिफ्ट और अल्टर प्रेस करते हो तो पूरा जो लूप में होता है, ठीक है, एजिस या वर्टेक्स हो या एजिस हो, ठीक है, वो सारा चीज़ शिफ्ट अल्टर के साथ क्लिक करने के ऊपर पूरा लूप में सिलेक्ट हो जाएगा। तो ये भी काफ़ी यूज़फुल है आप लोगों के लिए शॉर्टकट, तो इसका यूज़ करके आप वर्क फ्लो फास्ट कर सकते हो। तो यहाँ बात हो गई सिलेक्शन की। अभी हम बात करते हैं जब भी आप एडिटिंग करते हो ऑब्जेक्ट में और मिरर मॉडिफायर का यूज़ करते हो तो यहाँ पर जो है हमें एक प्रोसेस करना होता है। मिरर मॉडिफाई अप्लाई करने से पहले हम क्या करते हैं, लेफ्ट साइड या राइट साइड का कोई भी जो है पार्ट सिलेक्ट करते हैं, फिर उसको हम डिलीट करते हैं, ठीक है, और उसके बाद हम मॉडिफायर प्रॉपर्टी में जाते हैं और वहाँ से हम अप्लाई कर देते हैं मिरर मॉडिफाई, ठीक है। तो इतनी चीज़ें करने के बाद जो है यहाँ पे मिरर मॉडिफाई अप्लाई हो रहा है। तो इसका भी एक शॉर्टकट है, तो यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। कोई भी ऑब्जेक्ट को जब आपको मिरर मॉडिफायर अप्लाई करना हो तो इसके लिए यहाँ पे आप एडिट में जाइए, प्रेफरेंस में जाइए और एक एड ऑन है उसको ऑन कर लीजिए, AUTO MIRROR को, ठीक है। तो बार बार अब आपको जो है एक बार यहाँ से ऑन कर दिया, एड ऑन को। बार बार फिर उसको आपको मिरर मॉडिफाई अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे आ जाइए, एन प्रेस करना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा एडिट में AUTO MIRROR. जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो है मिरर मॉडिफायर अप्लाई हो जाएगा और जो हमने लेफ्ट साइड का पार्ट डिलीट किया था वो चीज़ भी जो है ऑटोमेटिकली हो जाएगी।
क्या बढ़िया था गुरु।
क्विक वे है, कोई भी ऑब्जेक्ट के ऊपर आप जल्द से जल्द मिरर मॉडिफाई अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि ये टोरस है तो इसके ऊपर हमने अप्लाई कर दिया मिरर मॉडिफायर, ठीक है। तो अभी हम इसको एकदम फटाफट एडिट कर सकते हैं और अपना वर्कफ्लो फास्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया तीसरा हमारा कंप्लीट। और अभी हम चौथा जो टिप्स एंड ट्रिक्स है उसके बारे में बात करते हैं। तो शिफ्ट ए प्रेस करके यहाँ पर मैं क्यूब ले लेता हूँ, ठीक है। तो जब भी हम एड मॉडिफायर में जाके SUBDIVIDE करते हैं तो ऑब्जेक्ट वहाँ से स्मूथ हो जाता है, ठीक है। तो इसका यूज़ हम आ, करते हैं। बट अगर आप डायरेक्टली इसको जो है SUBDIVIDE करना चाहो, ठीक है, ये क्या हुआ कि हमने एड मॉडिफायर में जाके इसको SUBDIVIDE किया, बट डायरेक्ट अगर आपको करना है शॉर्टकट की मदद से तो यहाँ पर आपको जो है कंट्रोल वन टू और थ्री, ठीक है, इसकी मदद से आप इसको स्मूथ कर सकते हो। मतलब फाइव सिक्स सेवन कंट्रोल के साथ जितना करोगे उतना ये स्मूथ होता जाएगा आपका ऑब्जेक्ट, उसमें SUBDIVIDE जो है अप्लाई होता जाएगा। तो ये भी जो है काफ़ी यूज़फुल है शॉर्टकट कंट्रोल के साथ one two three four five six आपको स्मूथ करना है, वो कंट्रोल के साथ नंबर प्रेस करते जाइए। हाँ, ये जो शॉर्टकट है वो काम करेगा आपके नंबर के नंबर से, उसका यूज़ नहीं करना है। कीबोर्ड में जो F one, F two, F three के नीचे जो नंबर्स लिखे होते हैं वो नंबर का यूज़ करना है शॉर्टकट के। और नेक्स्ट फाइव नंबर की जो टिप्स एंड ट्रिक्स है वो है जब भी ऑब्जेक्ट को एडिट कर रहे हो KNIFE TOOL का यूज़ करते हैं। बट KNIFE TOOL में क्या होता है कि हमें जब भी स्ट्रेट कट लगाना होता है तो वो बहुत ही ध्यान से करना होता है, एग्जैक्ट हुआ या नहीं हुआ वो कंफर्म नहीं होता है। तो इसके लिए आपको शॉर्टकट है सी। जब आप सी प्रेस करोगे तो ये जो है एकदम स्ट्रेट भी कट लगाने देगा और 45 डिग्री में भी जो है आपको कट लगाने देगा। तो ये भी काफ़ी यूज़फुल है। तो दोस्तों ये कुछ पांच टिप्स एंड ट्रिक्स थी जो ब्लेंडर में आप यूज़ कर सकते हो अपना वर्कफ्लो फास्ट करने के लिए। इसके अलावा जो है आप अगर ब्लेंडर को अच्छे से सीखना चाहते हो तो यहाँ पर हमारा ब्लेंडर एक्सपर्ट कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। और साथ ही में दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching friends, फिर मिलते हैं, बाय बाय।